नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kawach Vlogs चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ लाल चौलाई का पौधा। तो दोस्तों ये जो पौधा है बारिश के मौसम में उगने वाला पौधा है और ये पौधा दोस्तों अभी दो से तीन महीने का हो चुका है। ये पक कर कंप्लीट हो चुका है, इसके ऊपर फल और बीज आ चुके हैं। ये जो अभी जो ये पौधा दिखा रहा हूँ दोस्तों ये खाने लायक नहीं है। और जब ये नया नया पौधा रहता है, जब इसको इसकी भाजी बनाकर खाई जा सकती है, रेसिपी बनाई जा सकती है और इसकी खेती भी की जा सकती है दोस्तों, और बहुत अच्छे से इसकी खेती होती है दोस्तों। पर मैं जो आपको दिखा रहा हूँ ये जो पौधा बारिश के मौसम में उगने वाला पौधा है, तो ये पौधा उग कर और इसके जो टाइम रहता है उसका इसका टाइम कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। इसमें बीज भी आ चुके हैं। तो इसका टाइम पूरा होने के बाद में दोस्तों इसके ऊपर पहले तो हरी पत्ती रहती है उसको और इसका तना लाल रहता है, और इसके बाद में फिर ये पूरा पक जाने के बाद में इसमें फल फूल और इसके बीज इसके बीज अंदर जो रहते हैं वो काले काले से रहते हैं बीज तो, पर इसके ऊपर का जो छिलका रहता है वो थोड़ा सा हल्का सफ़ेद कलर का हो जाता है और इसके जो पत्ते हैं वो भी लाल कलर में हो जाते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं वीडियो में। तो ये जो चौलाई है दोस्तों वैसे वैसे फ़ायदेमंद ही है ये चौलाई का, अगर इसको एक सब्जी बनाकर खाई जाए और इसकी खेती भी होती है। ठीक है दोस्तों, ये वैसे ठंड के मौसम में भी अपने को मिल जाएगी और इसकी खेती की जाती है दोस्तों। तो मेरा उद्देश्य यही है, सिर्फ मैं आपको जानकारी बता रहा हूँ दोस्तों। मैं किसी इसको यूज़ करने का तरीका या फिर कुछ खाने का तरीका नहीं बता रहा हूँ, मैं सिर्फ इसको लाइव दिखा रहा हूँ दोस्तों। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये इस प्रकार रहती है लाल चौलाई का पौधा। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।